हम बात करेंगे सातवें पॉइंट पे कुछ चीज़ें रह गई थी जो मॉडर्न कंसेप्ट में आती हैं, उन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। वो चीज़ कौन कौन सी है ज़रा देखिए एक बार। Application of electric muffle furnace and fuel dependent furnace. और नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे हो जाता है brief introduction to the thermocouple and pyrometer. तो इन चीज़ों के बारे में आज हम देखेंगे। नेक्स्ट पार्ट में हम फिर आगे हम पार्ट यहाँ पे ये आठवां पॉइंट यहाँ पे पढ़ेंगे जो पारद है, और काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में हम कल उसको पढ़ेंगे। अभी देख लीजिए, सबसे पहले Pyrometer इसमें आता है। सबसे पहले Pyrometer को लिया है, ठीक है। Pyrometer में क्या चीज़ होती है, देखिए Pyrometer होता क्या है, ये चीज़ आपने देखी होगी, ये चीज़ आपने कोरोना काल में सबसे ज़्यादा देखी होगी, ये चीज़ आपको देखने के लिए मिली होगी, ठीक है। तो इसी चीज़ के बारे में आज हम बात करेंगे। इसको बोलते इसको बोलते हैं Pyrometer. तो Pyrometer एक गैर संपर्कीय उपकरण है। गैर संपर्कीय से मतलब है कि हम किसी को कांटेक्ट में नहीं ला रहे, नॉन कॉन्टैक्टिंग है, कांटेक्ट में नहीं लाया जाता। जैसे कि थर्मामीटर होता है, उसमें क्या है, टेम्परेचर मापने के लिए हम उसको शरीर के कांटेक्ट में लाते हैं, लेकिन यहाँ पे कांटेक्ट में नहीं लाते, संपर्क में नहीं लाते, जिससे थर्मल विकिरण को मापा जाता है। थर्मल विकिरण से क्या यहाँ पे मतलब है कि जो जो बॉडी से रेडिएशन निकलते हैं, थर्मल रेडिएशंस, उनको मेजर किया जाता है। दूसरी बात यहाँ पे क्या है कि ये वस्तुओं की सतह का जो तापमान होता है उसका निर्धारण करता है। अब इसमें बताया है कि मतलब जो सरफेस का टेम्परेचर है उसे मेजर करता है। Pyrometer एक ऑप्टिक सिस्टम होता है, उसमें एक डिटेक्टर होता है। दो चीज़ होती है, ध्यान रखिएगा, एक ऑप्टिक सिस्टम होता है और एक डिटेक्टर होता है। तो अब आगे देखते हैं क्या चीज़ है <clears throat> कि एक तो ऑप्टिक सिस्टम है और एक डिटेक्टर है। तो ये जो ऑप्टिक सिस्टम होता है, ये जो थर्मल विकिरण है इसको, यानी थर्मल रेडिएशंस को डिटेक्टर पर सेंट्रलाइज करता है। मतलब क्या करेगा, ये जो थर्मल रेडिएशंस यहाँ से बॉडी से इसने मेजर की, यहाँ पे ऑप्टिक ऑप्टिक सिस्टम ने ये डिटेक्टर पे जाके उसे सेंट्रलाइज कर दे, केंद्रीभूत कर देता है, वहाँ पे जाके इसको केंद्रीभूत कर देगा। फिर क्या करेगा, जो डिटेक्टर का आउटपुट सिस्टम होता है वो थर्मल रेडिएशन से संबंधित होता है, ठीक है। तो अब ये आउटपुट जो सिस्टम है ये अनुमान लगाता है कि भाई कितना टेम्परेचर है, ठीक है। तो अभी समझे क्या चीज़ हुआ था कि उसमें दो चीज़ें होती थी, इस इस Pyrometer के अंदर दो चीज़ें होती है, एक तो ऑप्टिकल सिस्टम होता है, एक डिटेक्टर होता है। तो ऑप्टिकल जो सिस्टम होता है वो जब हम इसको आगे करते हैं शरीर के, तो ये थर्मल रेडिएशन निकलने वाली जो थर्मल रेडिएशन है उनको डिटेक्टर पे जाके सेंट्रलाइज कर देता है। अब जो डिटेक्टर, जो डिटेक्टर है उसका एक आउटपुट सिस्टम होता है अपना खुद का। तो output system thermal radiation, thermal विकिरण से संबंधित होता है। अब क्या होता है, ये जो आउटपुट सिस्टम है या आउटपुट है, ये वस्तुओं के तापमान का अनुमान लगा लेता है। इसमें इन दोनों के कांटेक्ट की कोई आवश्यकता नहीं होती है, प्रत्यक्ष रूप से कांटेक्ट की कोई आवश्यकता नहीं होती है। और ये विशेष रूप से कब उपयोग किया जाता है, जब अस्थिर वस्तु हो या गैर कॉन्टैक्टीय या गैर कॉन्टैक्टिंग नॉन कॉन्टैक्टिंग वस्तु का टेम्परेचर हमें नापना हो, तब हम इसका उपयोग करते हैं। तो चीज़ें आपको समझ आ रही होंगी, ये आप समझ गए होंगे, मैं ये होप करता हूँ। तो ठीक है, दो इसमें सिस्टम होता है, एक, एक होता है ऑप्टिकल सिस्टम, दो चीज़ें होती है, एक डिटेक्टर होता है, एक ऑप्टिकल सिस्टम होता है। जो ऑप्टिकल सिस्टम होता है वो थर्मल रेडिएशंस को डिटेक्टर पर सेंट्रलाइज करता है और डिटेक्टर का अपना खुद का एक आउटपुट सिस्टम होता है। आउटपुट सिस्टम फिर आउटपुट जो होगा वो टेम्परेचर का अनुमान लगाएगा। तो इस तरह से ये वर्क करता है, ठीक है, तो इस तरह से ये वर्क करता है। नेक्स्ट आते हैं, तो ये था यहाँ पे हमारा <coughs> Pyrometer, ठीक है, ये चीज़ आप समझ रहे होंगे। फिर चलते हैं हम कहाँ पे, नेक्स्ट चलते हैं हम Thermocouple पे। तो Thermocouple में क्या होता है कि Thermocouple का सबसे जो आधारभूत सिद्धांत था, सबसे पहले वो थॉमस सीडबैंक ने दिया था। सीडबैंक ने 1821 में स्थापित किया था। उन्होंने पता, उन्हें पता चला, क्या पता चला कि जब तापमान में उतार चढ़ाव होता है, ग्रेडियंट टेम्परेचर से बोलते हैं, तो एक कंडक्टर के अंदर एक कंडक्टर वोल्टेज वहाँ पे जनरेट होती है। यानी टेम्परेचर में जब उतार चढ़ाव होता है, तापमान में उतार चढ़ाव होता है, तो एक कंडक्टर वोल्टेज उत्पन्न होती है। और इस वोल्टेज को मापने के लिए उन्होंने दूसरे पदार्थ से निर्मित कंडक्टर की वजह से इस कंडक्टर के वोल्टेज को निरस्त कर दिया जाता है, इसीलिए उन्होंने दूसरे पदार्थ से बने हुए कंडक्टर का उपयोग किया। अब उन्होंने बताया कि भिन्न भिन्न पदार्थ से उत्पन्न भिन्न भिन्न वोल्टेज के द्वारा उतार चढ़ाव तापमान को नापा जाता है। मतलब टेम्परेचर के उतार, कभी टेम्परेचर ज़्यादा हो रहा, कम हो रहा, ज़्यादा हो रहा, कम हो रहा है, इस चीज़ को नापा जाता है। अलग अलग पदार्थ से उत्पन्न अलग अलग वोल्टेज के द्वारा हम टेम्परेचर को, टेम्परेचर के उतार चढ़ाव को नाप देते हैं। फिर इस सिद्धांत के आधार पर ही इस Thermocouple तापमान के अंतर को मापने के लिए यहाँ पे प्रयोग किया जाता है। जो Thermocouple ये हमारा है, तापमान के अंतर को रोक मतलब कि मापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अब इसका आप फिगर एक बार देख लीजिए, इसका उपयोग शायद आपने देखा हो, ये चीज़ आपने, क्योंकि ये जनरल चीज़ें हैं, आपने ये चीज़ देखा होगा।
इसको कहते हैं Thermocouple, ठीक है। तो इसको बोलते हैं Thermocouple, ठीक है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं फटाफट से हम। तो नेक्स्ट को जब हम देखते हैं तो यहाँ पे है मफल furnace, एक नाम यहाँ पे आ रहा है मफल furnace. तो देखिए मफल furnace एक भट्टी होती है, या तो वो बिजली की हो सकती है या वो गैस से बनी हुई हो सकती है, कुल मिला के एक भट्टी होती है। सबसे पहले ना हम इसके फिगर पे चलते हैं तो आप इसे आसानी से देख पाएंगे। देखिए ये जो है ये है मफल furnace. मफल furnace है, बहुत ध्यान से समझ लीजिए, इसलिए लाइव का छोटा कर रहा हूँ ताकि आप आसानी से चीज़ों को समझ पाए। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे पारद के बारे में, ठीक है। तो सात पॉइंट आज मैं पूरा कवर कर दूंगा। यहाँ पे बहुत छोटा सा है, बहुत छोटी सी लाइव है, ध्यान से देखेंगे तो समझ आ जाएगा। इसको बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, मफल furnace. अब देखिए क्या होता है कि <coughs> ये एक भट्टी है, ठीक है। अब इसकी जो लेयर है, आवरण बोलते हैं लेयर को, लेयर जो होती है स्टेनलेस स्टील की बनी हुई होती है। इसका जो चैम्बर होता है, कक्ष बोलते हैं चैम्बर, चैम्बर की दीवारें अंदर से समान रूप से टेम्परेचर, मतलब उसके अंदर जो होता है दीवारों में समान रूप से टेम्परेचर होता है। और ये जो भट्टी है वो ठोस धातु ग्लास की बनी हुई उच्च तापमान पर गर्म करने और धीरे धीरे से ठंडा करने पर, ठंडा करने में उपयोगी होती है। मतलब कि भट्टी क्या होती है, ठोस धातु रखो या ग्लास रखो, उसको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर अगर हम गर्म करना है और धीरे धीरे से फिर उसे ठंडा करना है, तो उसके लिए ये चीज़ें उपयोगी है। ये वाली जो मफल furnace है उपयोगी है। ये आपने लेबोरेटरी में बहुत ज़्यादा देखी होगी, एक बार फिर से डायग्राम देखिए, ये लाइब्रेटरी में आपने देखी होगी, अपनी लाइब्रेटरी में रखी हुई, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखते हैं कि ये जो भट्टी होती है वो मोटी स्टील की चट, ये चद्दर से बनी हुई होती है। ये यहाँ पे चादर के कक्ष से निर्मित होती है, ठीक है। ये चीज़ समझ गए होंगे। जिसके चारों ओर जो संधि होती है ना, जॉइंट जो है, जॉइंट पे क्या होते हैं, लोहे के बने हुए कोण होते हैं, ठीक है। और हीटिंग तत्व उच्च तापरोधी तत्व से, उच्च तापरोधी मतलब हाई टेम्परेलाइज करे, जो हाई टेम्परेचर दे, इस तरह के एलिमेंट से मिलकर इसका ये हीटिंग एलिमेंट होता है। इस तरह का होता है कि वो ज़्यादा टेम्परेचर दे, ठीक है। भट्टी या जनरल ये चीज़ तो होना ही है। ये तत्व कक्ष मतलब जो चैम्बर के आकार के यहाँ पे चीनी मिट्टी क्या बोलते हैं, सेरेमिक, तो सेरेमिक से ढके हुए होते हैं और उच्च तापमान और उच्च गुणवत्ता से युक्त सीमेंट से ढके हुए होते हैं, ठीक है। चीनी मिट्टी और सीमेंट से कुल मिला के ढके हुए होते हैं, ठीक है। जो इसके हीटिंग तत्व है, जैसे आपने कहाँ पे देखा होगा, आपने एक चीज़ देखी होगी <coughs> जैसे हीटर वगैरह हम यूज़ करते हैं तो उसके अंदर जो तार वायर होता है, वो वायर क्या होता है, वो वायर इस तरह से होता है और वो वायर उसका हीटिंग एलिमेंट होता है, ठीक है। तो वो फिर वहाँ पे चीनी मिट्टी या सेरी सेरेमिक से और वहाँ पे आ, कुछ कंडीशन में सीमेंट से ढका हुआ होता है। तो ये चीज़ है। अब देखिए यहाँ पे आगे चलते हैं कि भाई इसका उपयोग हम कहाँ करेंगे। जब हमें कार्बनिक और अकार्बनिक नमूनों का भस्मीकरण, उसे की राख बनानी हो, भस्म बनानी हो। दूसरा उपयोग हम कहाँ कर सकते हैं? शुष्कीकरण, सुखाने में। तीसरा प्रज्वल परीक्षण में, कि भाई परीक्षण मतलब कि एग्जामिनेशन, प्रज्वल मतलब कि जलाना, तो एग्जामिनेशन उस चीज़ का करने में कि किस हद तक उसे जला सकते हैं हम। फिर रसशास्त्रीय द्रव्य जो द्रव्य होते हैं, महारस, सुप्रस, साधारण रस, धातु आदि, इनकी भस्म निर्माण करने में जनरली इसका उपयोग होता है, ठीक है। भस्म मतलब कि राख बनाने में इसका उपयोग होता है। नेक्स्ट चलते हैं हम, एक लास्ट आता है, लास्ट पॉइंट है डीजल डिपेंडेंट furnace, ठीक है। फ्यूल यानी डीजल डिपेंडेंट, फ्यूल में भी डीजल डिपेंडेंट furnace. तो भाई ये जो भट्टी होती है ना, furnace से मतलब ही भट्टी होती है, तो ये जो भट्टी होती है ये डीजल जलने से टेम्परेचर इसमें उत्पन्न होता है, तो डीजल की भट्टी होती है कुल मिलाकर के, ठीक है। अब क्या होता है कि इस भट्टी में उत्पन्न टेम्परेचर अनेक आकार पर निर्भर करता है। भाई जि, जिस हिसाब से हम उसमें जिस आकार की हम उसमें चीज़ें डालेंगे उसके अकॉर्डिंग उस, उसका टेम्परेचर हो जाता है, ठीक है। और इसमें बर्नर लगे हुए होते हैं जिससे ताप टेम्परेचर प्रोड्यूस होता है, इसके अंदर बर्नर लगे हुए होते हैं। तो भट्टी का जो तापमान है उसे कम करने के लिए, ज़्यादा करने के लिए मतलब किया जा सकता है, ठीक है। और उसके लिए वहाँ पे एक ब्लोवर लगे हुए होते हैं जिससे टेम्परेचर को ज़्यादा किया जा सकता है और कम किया जा सकता है। तो ये थी डीजल डिपेंडेंट furnace. तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी।